नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel science class and GK पर। आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम यहाँ पे जो हमारी bsc nursing की लाइव क्लासेस चली थी उसी के संदर्भ में हम यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट हमारा है वो करने जा रहे हैं। देखो हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो चल रहा था आपके Glands का, ठीक है। और ये भी जो हम Glands पढ़ रहे थे वो आपके अंतःस्रावी जो ग्रंथियां हैं वो हम पढ़ रहे थे यहाँ पे। अब देखो अंतःस्रावी ग्रंथियों के अंदर जो हमारी ग्रंथि चल रही थी उस ग्रंथि का नाम था यहाँ पे पीयूष ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि चल रही थी आपकी? पीयूष ग्रंथि चल रही थी। और इसको हम यहाँ पे नेक्स्ट देखो स्टार्ट करने वाले। हमने पीयूष ग्रंथि की स्थिति है वो पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर पढ़ ली और इसके अलावा जितने भी पार्ट्स थे वो भी हमने बात कर ली। भी पीयूष ग्रंथि के दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। एक तो इसमें होती है यहाँ पे अग्रपाली जिसे हम कहते हैं यहाँ पे एडिनो हाइपोफाइसिस, और इसी के अलावा एक होती है यहाँ पे पश्चपाली। एक कौन सी होती है यहाँ पे पश्चपाली। तो दो इसमें आपके पालियाँ पाई जाती है, एक तो आपकी अग्रपाली और एक कौन सी होती है यहाँ पे पश्चपाली। तो अग्रपाली के द्वारा कौन से हार्मोनों का स्रावण किया जाता है और पश्चपाली के द्वारा कौन से हार्मोनों का स्रावण किया जाता है वो भी हमने यहाँ पे कंप्लीट है वो एकदम अच्छे तरीके से यहाँ पे बात कर ली थी। तो अब देखो यहाँ पे हम बात करेंगे भी अग्रपाली के द्वारा जो भी हार्मोन स्रावित किए जाते हैं, जैसे कि मैंने ट्रिक बताई थी आपको गलत, जी ए एल ए टी गलत, एफ एम पे ओए गलत, एफ एम पे ओए। तो यहाँ पे ऊपर वाले जो सात हार्मोन है ये टोटल आपके सात हार्मोन आपके अग्रपाली के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। और ये जो दो हार्मोन है ऑक्सीटोसिन और आपके एडीएच हार्मोन, ये आपके पश्चपाली के द्वारा यहाँ पे स्रावित किए जाएंगे। तो इन हार्मोनों को एकदम अच्छे तरीके से हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर के अंदर, और इनके द्वारा जितने भी रोग होते हैं उन रोगों को भी हम यहाँ पे कंप्लीट पढ़ने वाले हैं। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे आपके इस चैप्टर के अंदर यहाँ पे जीएच हार्मोन के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? जीएच। जीएच हार्मोन कह दो इसको या तो, या फिर आप इसको यहाँ पे वृद्धि हार्मोन कह सकते हो, ध्यान रखना ग्रोथ हार्मोन कह दो या वृद्धि हार्मोन कह दो। पहली बात तो ये हमारे शरीर के अंदर वृद्धि बढ़ाने का कार्य करेगा, लेकिन जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वही मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो वृद्धि हार्मोन ध्यान में रखना, अगर इसकी कमी या वृद्धि हो जाए तो एक तो ध्यान में रखना भी बाल्यावस्था के अंदर हो सकता है रोग, एक तो बाल्यावस्था के अंदर, और एक ध्यान में रखना आपको यहाँ पे वयस्क अवस्था के अंदर रोग हो सकता है। एक कब हो सकता है यहाँ पे वयस्क अवस्था के अंदर। तो एक तो बाल्यावस्था के अंदर रोग हो सकता है और एक कब हो सकता है यहाँ पे वयस्क अवस्था के अंदर। तो बाल्यावस्था के समय भी इसकी यहाँ पे कमी या वृद्धि हो सकती है। बाल्यावस्था के अंदर भी क्या हो सकती है, इस जीएच हार्मोन की कमी हो सकती है, और बाल्यावस्था के अंदर इस रोग की क्या हो सकती है, वृद्धि। फिर नेक्स्ट आपके वयस्क अवस्था के अंदर भी ध्यान में रखना इस रोग की यहाँ पे कमी हो सकती है, और वयस्क अवस्था के अंदर इस रोग की, सॉरी इस हार्मोन की यहाँ पे क्या हो सकती है, वृद्धि। तो ये हमारे सामने इस प्रकार से टोटल आपके चार रोग बन जाएंगे। कितने रोग बन जाएंगे? चार। एक तो बाल्यावस्था में कमी या वृद्धि से क्या होगा, एक वयस्क अवस्था में कमी या वृद्धि से क्या होगा, मतलब इस हार्मोन की कमी या वृद्धि से क्या होगा।
तो बाल्यावस्था में अगर ध्यान में रखना भाई ये जो वृद्धि हार्मोन है, तो वृद्धि हार्मोन की अगर कमी हो जाती है तो व्यक्ति बोना रह जाता है, जिसे हम यहाँ पे बोनापन कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे बोनापन कहा जाता है। और इंग्लिश में इसको कहा जाता है यहाँ पे ड्रेफेनिज्म कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको यहाँ पे? ड्रेफेनिज्म कहा जाता है। तो ये आपको बात विशेष रूप से यहाँ पे ध्यान में रखनी है। फिर नेक्स्ट इसी के संदर्भ में आपको ध्यान में रखना है कि जो भी बोने होते हैं व्यक्ति उनको हम क्या कहते हैं, तो उसे हम यहाँ पे एटिलियोसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको? एटिलियोसिस कहा जाता है, एटिलियोसिस। तो ये एटिलियोसिस के बारे में भी विशेष तौर से ध्यान रखना है। यहाँ पे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पुट अप हो सकता है कि एटिलियोसिस क्या होते हैं यहाँ पे, तो एटिलियोसिस के बारे में ध्यान में रखना, एटिलियोसिस क्या होते हैं। तो जो बोने व्यक्ति होते हैं उनको एटिलियोसिस कहा जाता है। ये बात तो क्लियर हो गई यहाँ पे कमी वाली। अब बाल्यावस्था के अंदर अगर इस हार्मोन की वृद्धि हो जाए तो क्या होगा, तो ध्यान में रखना जो रोग होता है उसे हम यहाँ पे हिंदी में कहते हैं आपके महाकायता। क्या कहते हैं उसको हिंदी में यहाँ पे? महाकायता। या फिर सर आपके इसे इंग्लिश में क्या कहा जाता है, क्या कहा जाएगा, तो इसे गाय आपके ध्यान में रखना यहाँ पे जाइगेटिज्म कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा इसको? जाइगेटिज्म, जाइगेटिज्म कहा जाता है। तो ये आपको एक तो महाकायता, एक आपके जाइगेटिज्म के बारे में ध्यान में रखना कि जाइगेटिज्म या महाकायता क्या होता है। तो बाल्यावस्था के अंदर अगर इस हार्मोन की वृद्धि हो जाती है तो वो आपके महाकायता या फिर आपके जाइगेटिज्म कहलाता है। क्लियर है ना इतनी बात यहाँ पे, मतलब शरीर की वृद्धि ज़्यादा हो जाती है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं वयस्क अवस्था के अंदर अगर इस हार्मोन की यहाँ पे कमी हो जाए तो कमी होने के कारण के कौन सा रोग होगा। भाई ये नॉर्मल सी बात है यहाँ पे कि अगर इस हार्मोन की यहाँ पे कमी हो जाए तो क्या होगा, तो ध्यान में रखना यहाँ पे भी वयस्क अवस्था आपकी उम्र बढ़ी उसके बाद में अगर इस हार्मोन की यहाँ पे कमी हो रही है तो आपके सीमंड रोग होता है। कौन सा रोग होता है यहाँ पे? सीमंड रोग। ये आपको ध्यान में रखना है, सीमंड रोग होता है, ठीक है। और इसके अंदर यहाँ पे ऊतकों की क्या होने लगती है, आपकी हानि होने लगती है, तो आपके सीमंड रोग हो जाता है। नेक्स्ट आपकी वृद्धि होती है वयस्क अवस्था के अंदर इस हार्मोन की, तो क्या होता है, तो ध्यान में रखना यहाँ पे एक्रोमेगेली रोग होता है। कौन सा रोग होता है यहाँ पे? एक्रोमेगेली रोग होता है। तो ये टोटल आपके सामने यहाँ पे चार रोग है, इन चारों रोगों को विशेष रूप से यहाँ पे ध्यान में रखना। एक तो हो जाएगा यहाँ पे बोनापन रोग, एक हो जाएगा यहाँ पे महाकायता कहते हैं, नेक्स्ट आपके यहाँ पे सीमंड रोग, और नेक्स्ट कौन सा हो जाएगा यहाँ पे एक्रोमेगेली रोग। ये आपको एकदम क्लियर यहाँ से पता होना चाहिए, ये आपके क्वेश्चन बन सकते हैं एकदम हंड्रेड परसेंट यहाँ से चांस है, ठीक है। और यहाँ पे जीएच हार्मोन ऐसे कोई हार्मोन आपका क्वेश्चन नहीं बनेगा। अब चलते हैं इसके बाद में नेक्स्ट। अब देखो नेक्स्ट जीएच के बाद में जो हमारे पास नेक्स्ट हार्मोन आते हैं उन दोनों हार्मोनों की हम यहाँ पे कंप्लीट बात कर लेते हैं। एक हार्मोन आएगा हमारे सामने एफएसएच और इसी के अलावा एक जो दूसरा हार्मोन आएगा वो आएगा यहाँ पे एलएच। एफएसएच का जो पूरा नाम होता है यहाँ पे वो होता है यहाँ पे follicle stimulating hormone, stimulating hormone. तो इनके पहली बात तो यहाँ पे पूरे नाम है वो आपको पता रहने चाहिए भी, ठीक है। पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित किए जाने वाले हार्मोन पढ़ रहे हैं फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। एक होता है यहाँ पे ल्यूटिनाइजिंग, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन होते हैं, ठीक है। एक तो एफएसएच हार्मोन और एक कौन सा होते हैं यहाँ पे ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। तो ये आपके मुख्य रूप से यहाँ पे दो हार्मोन, ये दो हार्मोन यहाँ पे रिलीज किए जाते हैं, एक तो एफएसएच हार्मोन और एक कौन सा होता है यहाँ पे एलएच हार्मोन होता है। तो अब देखो यहाँ पे एफएसएच और जो एलएच है ये दोनों आपके गोनेड्स के ऊपर कार्य करते हैं। गोनेड्स का मतलब जो जनद होते हैं उनके ऊपर, जनद का मतलब सर यहाँ पे भाई ये दोनों हार्मोन एक तो वृषण के ऊपर भी कार्य कर सकते हैं और आपके अंडाशय के ऊपर भी कार्य कर सकते हैं, मतलब वृषण और अंडाशय दोनों के ऊपर कार्य कर सकते हैं। तो इस कारण से हम यहाँ पे ध्यान में रखना भाई जनदों को हम क्या कहते हैं यहाँ पे, तो जनद को कहा जाता है इंग्लिश में ध्यान में रखना गोनेड्स कहते हैं। इस जनद को हम क्या कहते हैं यहाँ पे गोनेड्स कहा जाता है, गोनेड्स। तो इस कारण इन दोनों हार्मोनों को सम्मिलित रूप से यहाँ पे जीटीएच हार्मोन कहा जाता है। तो आपको पूछा जाए भी जीटीएच हार्मोन सम्मिलित रूप से कौन से हार्मोनों को कहा जाएगा, तो ध्यान में रखना आपकी एफएसएच और एलएच हार्मोनों को सम्मिलित रूप से जीटीएच हार्मोन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जीटीएच का पूरा नाम क्या होता है, गोनेडोट्रोपिक हार्मोन। ऐसे हार्मोन जो आपके जनद के ऊपर कार्य करते हैं, तो जनद का मतलब वृषण और अंडाशय। क्लियर है इतनी बात तो। अब चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट। नेक्स्ट हमें ध्यान में रखना है यहाँ पे एफएसएच हार्मोन है ये क्या कार्य करता है। तो एक तो हम यहाँ पे मादा के अंदर बात करेंगे, मादा के अंदर क्या कार्य करेगा, एक आपके नर के अंदर क्या कार्य करेगा। इसी प्रकार यहाँ पे ल्यूटिनाइजिंग जो हार्मोन है ये मादा के अंदर क्या कार्य करेगा और नर के अंदर क्या कार्य करेगा। इस प्रकार से हम इनके जो कार्य है वो यहाँ पे आप कार्य कंप्लीट याद करने वाले। तो इसमें देखो यहाँ पे कार्य की बात करते हैं भी कार्य क्या करते हैं। तो सबसे पहले आपके जो एफएसएच हार्मोन है तो ये आपके ध्यान में रखना मादा के अंदर जो फोलिकल सेल होती है, नाम भी इसका यहाँ पे फोलिक है, तो मादा के अंदर जो फोलिकल सेल है उन फोलिकल सेल के अंदर वृद्धि करने का कार्य करता है। मादा के अंदर जो पुटक कोशिकाएं पाई जाती है उनमें वृद्धि करने का कार्य करता है। इसके अलावा मादा के अंदर जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है इसके वृद्धि को या फिर इसके स्त्रवण को बढ़ाता है। किसको यहाँ पे एस्ट्रोजन हार्मोन से इस एस्ट्रोजन हार्मोन्स के स्त्रवण को बढ़ाने का कार्य करता है। अब पुरुषों के अंदर बात करें कि जो एफएसएच हार्मोन है सर पुरुषों के अंदर क्या कार्य करेगा, तो पुरुषों के अंदर यहाँ पे ध्यान में रखना ये आपकी शुक्र जनन नलिकाओं के निर्माण में वृद्धि करता है। शुक्र जनन नलिकाओं के निर्माण में वृद्धि, शुक्र जनन नलिकाओं के निर्माण में क्या करता है यहाँ पे वृद्धि करता है। कौन सा यहाँ पे नर के अंदर यहाँ पे, ठीक है। ये तो एफएसएच हार्मोन अगर मेल की बात की जाए तो आपके जो शुक्रजनन नलिकाएं होती है उनके निर्माण में वृद्धि करता है। और इनके शुक्रजनन नलिकाओं के चारों ओर का जो आवरण होगा वो आपकी ध्यान में रखना ट्यूनिका प्रोपेरिया कहलाता है, शॉर्ट में इसे हम टीपी कह सकते हैं, ठीक है। बाकी जो शुक्रजन नलिका है वो हमने आपके जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम था वहाँ पे हमने कंप्लीट बात की थी। नेक्स्ट इसी के संदर्भ में आप ध्यान में रखना, इधर आपके ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की बात की जाए तो ये आपके मादा के अंदर क्या कार्य करेगा, तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ध्यान में रखना कि आपके जो ग्राफियन फोलिकल सेल्स है होती है, ग्राफियन Follicle cells, Graafian follicle cells, इनके परिपक्वन में सहायता करता है, ठीक है। इनके परिपक्वन में क्या करता है, यहाँ पे सहायता करता है। नेक्स्ट नर के अंदर क्या कार्य करेगा, तो नर के अंदर जो आपके लीडिंग सेल्स होती है, जो आपके oestrogen Leydig cells, Leydig cells जो आपके एस्ट्रोजन हार्मोन का स्रावण करेगी, उन एस्ट्रोजन हार्मोन के स्रावण के लिए आपके उत्तरदायी होती है, ठीक है। तो नर के अंदर ये आपके लेडिंग सेल एस्ट्रोजन हार्मोन का आपके स्रावण करेगी, तो ये आपको मुख्य रूप से यहाँ पे ध्यान में रखना है। तो एल से देखो याद रखो आप यहाँ पे आप लीडिंग सेल्स, एफ से याद रखो यहाँ पे फॉलिकल सेल्स, तो ये डायरेक्ट आपको दो दो चीज़ें यहाँ पे याद हो जाएगी, ठीक है। तो फॉलिकल सेल फॉलिकल सेल का निर्माण करेगी और इधर मादा के अंदर ग्राफियन सेल्स का, ल्यूटिनाइजिंग के अंदर लेडिंग सेल्स, लेकिन आपके इसमें फॉलिकल सेल्स के अंदर यहाँ पे क्या हो जाएगा, शुक्रजनन नलिकाओं का निर्माण करते, कौन से यहाँ पे एफएसएच हार्मोन। तो इस कारण से इन दोनों हार्मोन को सम्मिलित रूप से हम कौन सा हार्मोन कहा जाता है यहाँ पे, जीटीएच या गोनेडोट्रोपिक हार्मोन कहा जाता है। ये आपके जीटीएच हार्मोन हो गए। तो हमने अभी जीएच हार्मोन पढ़ा पहले, उसके बाद में एफएसएच हार्मोन कंप्लीट कर लिया और अब आपका यहाँ पे एलएच हार्मोन, तो तीन हार्मोन यहाँ पे कंप्लीट कर लिया हमने। अब बात करते हैं यहाँ पे चौथे हार्मोन की तरफ चलते हैं और जो हमारा फोर्थ नंबर हार्मोन आता है यहाँ पे, वो आता है यहाँ पे टीएसएच हार्मोन, जिसे हम कहते हैं यहाँ पे थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये लो फोर्थ नंबर हार्मोन, और फोर्थ नंबर हार्मोन का नाम है यहाँ पे टीएसएच। टीएसएच का मतलब हो जाएगा थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। विशेष तौर से जितने भी हार्मोन्स है उनके आप पूरे नाम जरूर याद कर लेना। एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट चांस है भी आपके हार्मोन से रिलेटेड फुल नाम का एक क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो ये टॉपिक तो इंपॉर्टेंट बनता ही है यहाँ पे, तो इसको एकदम अच्छे से आप कवर करना। तो टीएसएच का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब ये थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन क्या कार्य करता है, तो नॉर्मली हमें पता है पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं, और ये हमारे शरीर के अंदर जो थायराइड ग्रंथि होती है उस थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करती है। थायराइड ग्रंथि होती है उस थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करेगी। बस इतना सा इसमें छोटा सा कार्य है, वो ध्यान रख लेना, ठीक है। फिर हम बात करते हैं यहाँ पे फाइव नंबर, और फाइव नंबर हमारे सामने जो कार्य आता है वो आता है यहाँ पे A C T H hormone. A C T H hormone का मतलब क्या हो जाएगा, एडिनोकार्टिकोट्रोपिक हार्मोन। इस हार्मोन का मतलब है क्या, एडिनो, यहाँ पे देखो नाम क्या रहा है, adenocortico, adenocorticotropic hormone, adenocorticotropic hormone, ये होता है इसका पूरा नाम। तो अब ये इसके अंदर ही इसका देखो कार्य लिखा हुआ भी एकदम अच्छे से यहाँ से आपकी चीज़ें क्लियर हो जाएगी।
भाई एडिनो का मतलब हो जाएगा यहाँ पे एड्रीनलिन ग्रंथि। एड्रीनलिन ग्रंथि कहाँ पे होती है सर? ये जो दोनों किडनी होती है, इन दोनों किडनियों के ऊपर आपकी अधिवृक्क ग्रंथि पाई जाती है, जिसे हम यहाँ पे एड्रीनलिन ग्रंथि कहते हैं। कौन सी ग्रंथि कहते हैं? अधिवृक्क या एड्रीनलिन ग्रंथि। अब ये अधिवृक्क ग्रंथि होती है, इसके दो भाग होते हैं, ध्यान में रखना, ठीक है। एक तो कौन सा भाग होता है सर यहाँ पे कॉर्टेक्स का भाग होता है, हम इसमें पढ़ेंगे डिटेल से, लेकिन अभी मैं थोड़ा बता देता हूँ। कॉर्टेक्स और एक आपकी मेडुला वाला पार्ट। तो इसमें से ध्यान में रखना आप यहाँ पे कि जो ACTH हार्मोन है ये आपकी क्या करेगा कि अधिवृक्क ग्रंथि का जो आपकी कॉर्टेक्स वाला जो भाग है, कार्टिको का मतलब कॉर्टेक्स, तो कॉर्टेक्स वाले भाग को हार्मोन रिलीज करने के लिए क्या करेगा यहाँ पे प्रेरित करेगा। तो इस कारण इस हार्मोन को हम क्या कहते हैं यहाँ पे ACTH हार्मोन कहा जाता है। क्लियर हो गई होगी बात यहाँ पे, समझ में आ गई होगी इसका मतलब क्या हो। अब नेक्स्ट जो हमारे सामने सिक्स नंबर जो हार्मोन आता है उस हार्मोन का नाम होता है यहाँ पे ध्यान में रखना प्रोलैक्टिन हार्मोन। कौन सा हार्मोन होता है यहाँ पे? प्रोलैक्टिन हार्मोन, लेक्टिन है, प्रोलैक्टिन हार्मोन। अब इस प्रोलैक्टिन हार्मोन के बारे में बात करते हैं, ये प्रोलैक्टिन हार्मोन क्या कार्य करता है। तो प्रोलैक्टिन जो हार्मोन होता है ये विशेष तौर से यहाँ पे ध्यान में रखना आपके इलेक्ट्रोट्रोपिक जो कोशिकाएं होती है उनको बढ़ाने में सहायता करते हैं। अब ये इलेक्ट्रोट्रोपिक कोशिकाएं क्या होती हैं, तो जो फीमेल्स होती है उनके अंदर जो ब्रेस्ट होते हैं उनके अंदर दुग्ध स्त्रवण की जो प्रक्रिया होती है उसको प्रेरित करने वाला जो हार्मोन होता है वो कौन सा होता है यहाँ पे प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है। इसके हम इसको हम यहाँ पे दुग्धजनक हार्मोन भी कहते हैं, दुग्धजनक हार्मोन, ठीक है। तो ये भी आपको विशेष रूप से ध्यान में रखना, दुग्धजनक या मिल्क हार्मोन के नाम से किसको जाना जाता है, तो प्रोलैक्टिन हार्मोन को जाना जाता है, क्योंकि ये आपकी फीमेल के अंदर स्तनों के अंदर दुग्ध के निर्माण की प्रक्रिया को क्या करता है, प्रेरित करता है। सिर्फ और सिर्फ गर्भवती जो महिलाएं होती हैं उनके अंदर ये प्रोलैक्टिन हार्मोन पाया जाता है। हो गई टोटल छः हार्मोन। अब बात करते हैं यहाँ पे सात नंबर हार्मोन की बात करते हैं, ठीक है। एक मिनट, नेक्स्ट हार्मोन आपके सात नंबर, और यहाँ पे जो सात नंबर हार्मोन रहेगा वो नेक्स्ट हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान में रखना एफ एम और एम, एम के द्वारा जो हार्मोन बनता है वो बनता है M S H hormone. M S H का पूरा नाम होता है मिलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन। देखो नाम क्या रहा है, मिलेनोसाइट। मिलेनोसाइट का मतलब ये हार्मोन हमारे शरीर के अंदर क्या करेगा कि जो त्वचा होती है उस त्वचा को रंग प्रदान करने का कार्य करेगा। और अगर इस मिलेनोसाइट की मात्रा हमारे शरीर के अंदर बढ़ जाती है तो त्वचा के अंदर जो तिल बनते हैं वो इसी हार्मोन की वजह से बनते हैं। तो इसका नाम मिलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन हो जाएगा। हमारी त्वचा के अंदर मिलेनिन जो वर्णक होता है उस मिलेनिन वर्णक को आपकी सक्रिय करता है, जिसके कारण त्वचा का रंग गहरा हो जाता है। अगर मिलेनिन की मात्रा कम है तो त्वचा का रंग हल्का हो जाएगा, और अगर मिलेनिन की मात्रा बढ़ जाती है तो त्वचा का रंग क्या हो जाएगा, गहरा। तो इस कारण ये हमारी त्वचा के अंदर तिल के निर्माण को क्या करता है, यहाँ पे प्रेरित करता है। तो ये टोटल जो सात हार्मोन हमने पढ़े थे ये सारे अग्रपालिक के द्वारा यहाँ पे स्रावित किए जाते हैं।
अब नेक्स्ट हमें यहाँ पे दो हार्मोन वो पढ़ने जो पश्च पाली के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। तो पश्च पाली के द्वारा स्रावित किए जाने वाले जो भी हार्मोन है उसकी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं एक बार कि पश्च पाली के द्वारा सर कौन कौन से हार्मोन स्रावित किए जाते हैं। तो ध्यान में रखना, पश्च पाली के द्वारा दो हार्मोनों का स्रावण किया जाता है। कितने हार्मोनों का स्रावण किया जाता है? दो हार्मोन। कौन कौन से? तो एक तो यहाँ पे ध्यान में रखना ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन का स्रावण किया जाता है एक तो ये, और एक होता है यहाँ पे एडीएच। एडीएच का पूरा नाम होता है यहाँ पे ध्यान में रखना anti diuretic hormone, anti diuretic hormone. तो एक तो यहाँ पे ध्यान में रखना ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है और आपके एक एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन आता है ऑक्सीटोसिन, या फिर इसे हम ध्यान में रखना यहाँ पे प्रेगनेंसी हार्मोन भी कह सकते हैं, क्योंकि ये आपके जन्म सहायक हार्मोन होता है, ठीक है, जन्म के समय आपकी प्रसव पीड़ा उत्पन्न करने में काम आता है। इसके अलावा इसको हम यहाँ पे जन्म सहायक या बर्थ हार्मोन के नाम से भी जान सकते हैं, बर्थ हार्मोन के नाम से, या इसको हम ध्यान में रखना यहाँ पे लविंग हार्मोन के नाम से भी जान सकते हैं। ये इतने सारे इसके नाम है, आप कोई भी एकदम अच्छा सा इसका नाम आप रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान रखना भाई, ऑक्सीटोसिन हार्मोन आपके मादाओं के अंदर दुग्ध निष्कासन की प्रक्रिया को प्रेरित करता है। ग्रामीण इलाकों के अंदर पशुओं से अगर ज़बरदस्ती दूध निकाला जाता है तो उनको ऑक्सीटोसिन का टिक्का लगाया जाता है। जन्म सहायक क्यों कहते हैं? क्योंकि आपके ऑक्सीटोसिन है ये मादा के अंदर क्या करता है, गर्भाशय के अंदर संकोचन पैदा करता है, जिसके कारण जो डिलीवरी है वो नॉर्मल हो सके। इस कारण इसको जन्म सहायक या बर्थ हार्मोन कहते हैं। लविंग हार्मोन क्योंकि एक माँ का एक बच्चे के प्रति जो प्रेम होता है वो आपके ऑक्सीटोसिन हार्मोन के कारण होता है, इस कारण इसको हम यहाँ पे लविंग हार्मोन कहते हैं। तो ये जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है तो ध्यान में रखना पश्च पाली के द्वारा स्रावित किया जाता है। किसके द्वारा स्रावित किया जाता है? यहाँ पे पश्च पाली के द्वारा स्रावित किया जाता है। अब चलते हैं इधर आपकी एंटी डायूरेटिक हार्मोन की तरफ। अब देखो एंटी डायूरेटिक हार्मोन में कौन कौन सी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। थोड़ा एक मिनट कलर चेंज करके देख लेते हैं, चलो रेड कलर चला लेते हैं। तो इसमें देखो यहाँ पे anti diuretic hormone, anti diuretic hormone का मतलब यहाँ पे एंटी डायूरेटिक, यूरेटिक का मतलब यूरिया, तो सर आपके ये इसे हम मूत्र विरोधी हार्मोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मूत्र विरोधी हार्मोन। पहली बात तो ये ध्यान में रखना, मूत्र विरोधी हार्मोन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हमारे शरीर के अंदर जो, जो आपकी वृक्क नलिकाएं पाई जाती है, समीपस्थ कुंडलित नलिका और दूरस्थ कुंडलित नलिका, जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं पीसीटी और डीसीटी, तो उनके अंदर जल के अवशोषण की प्रक्रिया को कंट्रोल करता है। अगर एडीएच की मात्रा हमारे शरीर के अंदर बैलेंस है तो वृक्क नलिकाओं के अंदर जल का अवशोषण एकदम अच्छे से होगा। अगर एडीएच की मात्रा घट गई तो हमारे शरीर के अंदर वृक्क नलिकाओं के अंदर जल का अवशोषण नहीं होगा, तो बार बार मूत्र का विसर्जन करना पड़ेगा।
फिर तो वो बाबूराव वाली बात हो जाएगी भाई, पेशाब की बीमारी बहुत, मतलब किडनी की बीमारी बहुत ख़राब है, आधी ज़िंदगी बाथरूम में गुजर जाएगी, वो यहाँ पे आपकी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाएगी। तो एडीएच हार्मोन हमारे शरीर के अंदर यहाँ पे क्या करता है, मूत्र का बैलेंस या जल संतुलन का कार्य करता है, ठीक है। और अगर हार्मोन अत्यधिक बढ़ जाए तो मूत्र का निष्कासन नहीं होगा, एडीएच की कमी हो जाए तो बार बार मूत्र का निष्कासन करना पड़ेगा, और इसके कारण ध्यान में रखना आपके कि जो रोग होगा वो आपकी डायबिटीज इंसिपिडस हो जाएगा। कौन सा रोग हो जाएगा यहाँ पे, डायबिटीज इंसिपिडस, डायबिटीज इंसिपिडस, ये आपको ध्यान में रखना। डायबिटीज इंसिपिडस क्या होता है, बार बार मूत्र का त्याग करना क्या कहलाता है यहाँ पे, डायबिटीज इंसिपिडस कहलाता है। और आपने देखा होगा भी आपके ऊंट के अंदर इस एडीएच की मात्रा बहुत ही अधिक पाई जाती है, क्योंकि वो मूत्र का विसर्जन कम करता है, क्योंकि मरुस्थल के क्षेत्रों के अंदर जल की मात्रा बहुत कम होती है। तो ये ध्यान में रखना भी ऊंट के अंदर कौन से हार्मोन की मात्रा अधिक होगी, तो एडीएच हार्मोन होता है वो अधिक पाया जाता है, क्योंकि उसको मूत्र का विसर्जन कम करना पड़ता है। तो इस कारण एडीएच हार्मोन ज़्यादा है तो वृक्क नलिकाओं के अंदर जल का वापस पुनः अवशोषण कर लिया जाता है। तो ये जो टोटल नौ हार्मोन थे, एक बार मैं वापस लिख देता हूँ यहाँ पे जीएच हार्मोन था एक, फिर हमने यहाँ पे एफएसएच हार्मोन पढ़ा था यहाँ पे, फिर हमने थर्ड नंबर यहाँ पे एलएच हार्मोन पढ़ा था, फिर फोर्थ नंबर हमने यहाँ पे टीएसएच हार्मोन पढ़ा था, फिर फाइव नंबर हमने यहाँ पे एसीटीएच हार्मोन पढ़ा था, फिर सिक्स नंबर हमने यहाँ पे एलएच हो गया, एफएस हो गया, एक आपके एमएसएच हार्मोन पढ़ा था हमने यहाँ पे, फिर सेवन नंबर हमने यहाँ पे प्रोलैक्टिन हार्मोन पढ़ा था। तो ये सात हार्मोन तो आपके अग्रपालिक के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। बाकी आपके आठवां जो हार्मोन है ऑक्सीटोसिन और नौवां हार्मोन यहाँ पे एडीएच, ये आपके पश्चपालिक के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। तो इस प्रकार नौ हार्मोन पीयूष ग्रंथि की कंप्लीट हो गई और जीएच के द्वारा जो चार रोग होते हैं वो विशेष तौर से ध्यान रखने, एग्जाम के अंदर जरूर पूछा जाएगा आपको, या तो जीएच से या एफएसएच या एलएच से। तो इन हार्मोनों को ध्यान रखना। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स जरूर करना और जो भी स्टूडेंट नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। bsc nursing का जो कोर्स है वो बहुत जल्द आपका मैं कंप्लीट करवा दूंगा। इसके अलावा वीडियोस बने हुए हैं, प्लेलिस्ट उनकी बनी हुई है, उनको आप बार बार रिवाइज कीजिए, एकदम अच्छा रहेगा। बस आप रिवीजन पे ज़्यादा ध्यान कीजिए, फोकस ज़्यादा कीजिए कि आपका पोर्शन है वो जल्दी यहाँ पे कंप्लीट हो जाए।